हेलो फ्रेंड्स देखिए आज हम आपके लिए एक सुन्दर सा डिजाइन लेके आए हैं यह बवल्स वाली डिजाइन है यह कार्डियान में पनाएं बहुत ही सुन्दर लगेंगे यह डिजाइन जो है हमने टोटल पचीस फंदे लिए हैं यहां से दिखिए यहां तक जो बन टोटल हमारे पचीस फंदे हैं आप चाहें तो साइड में इस डिजाइन को डाल भी सकते हैं और नहीं भी डाल सकते हैं यह उल्टी या सीधी रखे भी आप डिजाइन बना सकते हैं इससे देखिए हम किस तरीके से बनाते हैं सबसे पहले हम एक फंदा सीधा लेंगे फिर उल्टा लेंगे, फिर देखिए, यह जीक जाग वाली डिजाइन हमने पहले भी बताई है, इसे बुल लेंगे, फिर देखिए, वह बारा यहां से डिजाइन स्टार्ट हुआ, तीन, चार, पांच, छे, यह साथ देखिए, हमने बुल लिये है, अभी आठवे फंदे में, हम एक लूप से एक फंदे से पांच टूप बनाएंगे, दो, तीन, चार, पांच, और एक उल्टा बुल लेना है, फिर देखिए, इसे हम इसी फंदे को किस तरीके से बुनते हैं, यह दिखिए, सभी फंदे को हम उल्टा बुल लेंगे, दो, तीन, चार, यह पांच हो गया है, अब देखिए, इन सभी को हम इस तरीके से, इस स्लाइप डाल लेंगे, पांचो फंदे को, उसके बाद सभी को हम पहले बाले फंदे से हम गिराते जाएंगे, देखिए, दो, तीन, चार, यह पांच, यह दिखिए, दिखिए हमारा बबल्स बन के तयार है, फिर दिखिए हम, साथ फंदे, फिर उसी तरीके से, बुल लेंगे, तीन, चार, पांच, छे, यह दिखिए, साथ फंदे हो गए, एक उल्टा, यह जीक चेक वाले डिजाइन है, देखिए, यह ठारा रो में हमारा तोटल डिजाइन कंप्लीट होता है, यह फर्स्ट रो हमारा कंप्लीट हो गया, अब सेकेंड रो में देखिए, हमें एक फंदा, लास्ट वाले जो पांच फंदे हैं, उसे बुन लेंगे, देखिए, डिजाइन जो है, दो, तीन, चार, पांच, शे, टोटल फंदे, हमें उल्टा बुन लेना है, उल्टा का उल्टा पूरा बुन लेंगे, अब देखिए, यह हमारा, फिर से तीसा रो सुरू हुआ, यह हमारा साइड वाला डिजाइन बंधा है, अभी, एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, अब जो है, छे फंदे हमने बुन ली, अब सातवे फंदे में, वापस से, वान लूप से, जो है, वान फंदे से हमें फाइब लूप बनाने हैं, टू, थ्री, दिखे, फोर, यह फाइब, दिखे, हमने इसे बुल ली है, फिर उसके बाद, वान, तू, थ्री, फोर, यह फाइब लूप, यह जो है, एक, इस तरीके से बुल लेना है, फिर देखे है इसे, बुल लेना है, देखे, एक, दो, तीन, चार, यह देखे, पास फंदे हमने, बुलनी है, फिर वापस से, देखे है, इसे हम इस सलाई पर डाल लेनी है, दो, तीन, चार, पाच, फिर, सारे फंदे को हमें इस तरीके से, तीन, चार, यह देखे, यह हमारा, फिर से, यह बबल्स बन के तयार है, फिर बीच वाले जो है, उससे हमें, सीधा बुल लेना है, देखे, फिर यह, इस साइड हमें, इस से, फिर वापस, फाइप लूप निकालने है, तू, त्री, देखे, फोर, यह फाइप, अरे लाश्ट वाले हमें, बुल लेना है, देखे, दो, त्री, चार, पाच, फिर देखे, तो इस खंदे को, इस लाइप डाल लेंगे, इस सब को, इस खंदे को गिरार देंगे, दो, तीन, चार, देखे, तीन जो है, बावल्स बनके तयार है, फिर, चारे फंदे, सीधे वाले फंदे, सीधा बूल लेंगे, थिरी, फोर, फाइव, जिक्स, है, फोर्द्रा मैं डेके, अइव, घपारे वेह, जो, अब उल्टे सारे फंदेक उल्टे बुल लेना है, तीन, लीच वाले बबल्स भी हमें, जो बने हो गए थे उसे भी उल्टा बुल लेना है, हमारा फॉर्थ रोग कम्प्लीट हो गया, फिप्तर हमें देखिए, देखिए, यहां हमारा है, यहां हमारा, अब एक फंदा जो है, पहले जो है, वान, टू, थ्री, फोर, फंदे के बाद जो है, हमारा बबल्स भनेगी, देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, एक, दो, तीन, चार पांच हो गया, देखिए, इस तरीके से बुल लेना है, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, हम एक उल्टा भूल लेंगे यहां देखिए और यह बावल्स बने हुए हैं वह हम सीधा भूल लेंगे इसे भी हम सीधा भूल लेंगे बीच वाले फंदे को हम सीधा ही भूल लेंगे इसे हम सीधा ही भूल लेंगे इसे हम सीधा ही भूल लेंगे बीच में जो है चार फंदे तीन फंदे एक दो तीन फंदे सीधा भूल लेना है फिर एक फंदा उल्टा भून करके हमें बावल्स बनाना है यह दिखिए एक दो तीन चार पांच इसे भी हमें बुलने ना है देखे तीन चार पांच अब जो है फिर हमें देखिए यहां उल्टा हमने बुने फिर देखिए हम यहां उल्टा बुन लेंगे फिर बाकी सभी फंदे को यहां जो हमारे चार फंदे थे वान तो थ्री फोर यहां हम चार फंदे को सिधा बुल लेंगे यहां हमारे पाच बबल्स बनके तयार है आप देखिये उल्टे में हम देखिये किस तरीके से यहां हम उल्टा बुलेंगे और यहां जो हमने उल्टा बुले थे वहां सिधा बुल लेंगे और यहां उल्टा बुल लेंगे और यहां यहां भी हम बीज के पाट को ही हम उल्टा बुलेंगे फिर देखिये यहां भी हमें उल्टा ही मुनना है और यह उल्टा जहां बुने थे वहां सीधा बुन लेना है इस तरीचे से देखिए अब हमारा लाश्ट बावल्स बनेंगी देखिए हमारा दो फंदा बुन गया अब जो है कि दो दो फंदे बचे हैं तो यह हम उल्टा बुनेगा और यह जो फंदे हैं इस पर हमारे बावल्स बनेंगे एक दो तेन चार पाँच देखिए सारे फंदे को इस पर डाल देए तेन चार पाँच देखिए अब यह जो फंदे हैं इससे हम उल्टा बुन लेंगे और इससे सीधा इससे भी हम सीधा ही बुनेंगे बीच वाले जो हमने बुने थे वह हमेशा सीधा ही बुने जाएंगे यह देखिए उल्टा और यहां देखिए यहां जो हमने बनाए बवल्स उसके यहां साइड में हमने उल्टा बुने हैं एक वापस फिर हमें उल्टा बुन के उसके बाद ही हमें बवल्स बनानी हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, लास्ट वाले का हमें बुने नहीं है इस तरीके से यह देखिए फिर से यह देखिए इस सारे फंदे को हम डॉप कर देंगा यह देखिए यह हमारा बवल्स बनके तयार है अब यह देखिए हम दो सीधे लास्ट वाले जो है हमारा यहां जो है सारा बवल्स बनके तयार है अब देखिए यह जीकचग वाली डिजाइन है वसे साइड में बना लेन ने हुआ है हम देखिए यहां हम सीधा उल्टा बुने थे यहां सीधा हमें इस बात का ध्यान रखना है हमेशा यहां देखिए सीधा बुनना है यह हमें उल्टा तीन जो फंदे हैं बीच वाले यह हमेशा सीधा बुने जाएंगे बवस बनने के बाद देखिए यह सीधा जो बच्चे हुगे हैं तीन फंदे से उल्टा बुलने ना है अब देखिए हमें यहां से हमें किस तरीके से जाली बनानी है यह जो हमारे हैं दो फंदे बुनने के बाद हमारे जाली देखिए यहां से जाली बनने लगेंगे और यह जो बीच में तीन फंदे हैं उससे हमें देखिए किस तरीके से बुनना है सारे फंदे को इस तरीके से हमें सीधा कर देना है एक साथ जो है तीन फंदे हमें ये तीन फंदें हमें सीधा करके एक साथ गुन देना है क्योंकि हमारे एक फंदें यहां बढ़ रहा है इधर भी एक फंदें बढ़ेंगे यह देखिया यह देखिया यह जो बबल्स है यहां से हमारे एक फंदे जो है जाली बनते हैं और यह बीच में घर्टते जाते हैं दो जो कर दो स्वीधा, एक उलता, एक सीधा, एक बीच में जा अब देखिए हमारा भी एक जाली बना है, जाली बनते बनते देखिए, डिजाइन हमारा बन के तयार हो जाएगा, देखिए एक, तो, अब हमारा जो है, तीन सीधा हो गया, अब यहाँ से हमारा फिर से जाली बनेगी, फिर एक सीधा इसके बाद देखिए, इस तरीके से जो है, बीच वाले फंदे जो है हमें, यह फंदे को हमें यहाँ लेनी है, और इसे इस तरीके से, हमें गुन देना है, सीधा करके देखिए कर देखिए करें, करें Remember यहां देखिए, हमें तीन फंदे बुने हैं, यहां थीन फंदे बचे हुए हैं, यहां वापस से जाली बनाएंगे दिखिए एक दो यह तीन फंदे हमारे हो गए जाली हमेशा इस तरफ मुरेंगे और यह इस तरफ जाएंगे झाल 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 हमारे दो जाली देखिए इस तरफ जाली हमारे जा रहे है इस तरीके से देखिए दो तीन देखिए हमारा इधर फंदा बढ़ते जाएगा इस तरीकिए इसे ला गफ में बूल लेना है इस फंदे को हम पहले इस طऱ तरफ करेंगे बीच वाले फंदे कूस्प्र टालेंगे इस तरीके से जिस तरह ना बनाते हैं उस तरीके से हमें पीछे से फंदा डालते हुए इस तरीके से बुलने ना है इस तरीके से हम गला बनाते हैं तीन फंदे को हमें एक साथ बुलते हैं एक जाली देखिए यहां हमने बनाएं कि चार देखिए कर देखिए कर देखिए बुल्ड पादे पने लुगे एक कर दो दो आमारे पादे पने अगे कि एक इदा कि सारे फंदे को उल्टा उलने ना है कि दिख में सी धाब मुलने के पाद इस तरीके से कि देखे इससे हमारा देखे दो तीन जो बढ़े हुए जाली वाले फंदे हैं चार इससे वापस हमें एक और जाली बना लेनी है और इसे इस तरीके से गला बूलते हैं इसे हमें सीधा इस तरीके से लाना है फंदे को आगे कर लेना है अब तीन फंदे जो है प्रले चितरह ही यह हमारा पंद्रह भी फंदा चल रही है अब दिखे एक और जाली बना लेनी है दो अब दिखे तरीके से हमारी यह पंद्रह भी रह चल रही है अब देखे हमारी सोलह भी रह चलेगे यही है अब दो तीन वपल करते किया है तुए प्राफि कर दो कि अज़ल एक अज़ एक अज़ एक अज़ एक अज़ एक अज़ एक अज़ साटरा भी रहा है दो तीन चार यह हमारा डिजाइन देखिए अब कम्प्लीट होने वाली है अब यह देखिए यह तीन बचे होगे हमारे बीच के वान टू थ्री इसे देखिए हमें बिल्कूर गले के तरह ही बीच बाले को उपर लाना है और तीन फंदी एक साथ बूल लेना है देखिए यहां पर हम एक चाली बढ़ाते हुए हम इसे बूनेंगे यह देखिए यह जो बीच बाले फंदे है इससे हम उपर लाएंगे और यह तीन फंदे हम जाली बढ़ाते हुए बूनेंगे फिर देखिए इस तरह भी हम एक जाली बढ़ा देंगे इस तरीके से सारे फंदे को हम सीधा बूल लेंगे यह जो एक्ष्टा हमारे डिजाइन है इससे भी बूल लेंगे यह हमारा 17 अभी रह हो गया अब लास्ट रह हमारा 18 अभी रह देखिए इस तरीके से सारे फंदे को उल्टा हम उल्टा बूल लेंगे इस डिजाइन वाले भाग है 15 फंदे हमें तोटल बूल लेना है यह देखिए हमारा 18 अभी रह कंप्लीट हो गया यह देखिए बिलकुल नीचे के तरह हमारा डिजाइन है देखिए मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब चरूब कर दें आड़ ऑज़ को खाता यह – कया भाग portion आी हम थीजा देखिए सत्वित्स सभ्सक्राइब